सब्सक्राइब करें Fully4world YouTube चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम New आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world YouTube चैनल। मेरा नाम है आज़म और आज की वीडियो आपको जो है इसमें कुछ New सीखने को मिलेगा, जिसमें जो है मैंने कुछ क्वेश्चंस भी पढ़े थे, जिसमें मैंने उसका आपको आंसर भी इस वीडियो में मिल जाएगा। और ये एक क्वेश्चंस भी पूछा जा सकता है अगर आप किसी HVAC जॉब के लिए अप्लाई करते हैं आउट ऑफ कंट्री या अपने अपनी सिटी अपनी सिटी अपनी कंट्री में ही आप कहीं पर भी अप्लाई करते हैं तो इंटरव्यू के दरमियान ये क्वेश्चन भी है। ये है इसका Accumulator. आपने आपने सुना तो होगा, Accumulator है और इसको लिक्विड रिसीवर भी बोला जाता है। और यहाँ पर जो है हम Rotary Compressor का जो ऑयल है वो discharge line से चार्ज करते हैं। बेसिकली ये इसका इंटरनल सर्किट क्या है, हम इसके ऊपर वीडियो ये बना रहे हैं। ये अंदर से क्या चीज़ है, मतलब ये वैसे तो सक्शन पाइप है, सक्शन पाइप बोला जाता है, ये डिस्चार्ज बोला जाता है। discharge line से जो है इसकी सक्शन पाइप से ये लो प्रेशर में गैस को लेता है और हाई प्रेशर में कन्वर्ट करके डिस्चार्ज कर देता है। तो यहाँ पर एक तो सवाल ये है कि हम यहाँ से ऑयल क्यों नहीं चार्ज कर सकते, हम डिस्चार्ज से ही ऑयल क्यों चार्ज करते हैं, एक ये सवाल है। और दूसरा ये है कि ये असल में बेसिकली क्यों लगाया गया है, इसका काम क्या है। यहाँ पर मेरे पास एक बड़े साइज़ का है जिसको मैंने काट कर रखा हुआ है और ये बड़े एसी का है, चार टन यूनिट था। आपको पता होगा कि जो चार टन थ्री फेस यूनिट होते हैं जिसका कंप्रेसर थ्री थ्री फेस होता है, तो उसमें जो है ये Accumulator कंप्रेसर के साथ नहीं ये लगा हुआ होता, ये अलग से सक्शन पाइप working सेम वही होती है और सिर्फ साथ नहीं लगा हुआ होता, थोड़ा ऊपर करके किसी साइड पर लगा हुआ होता है। तो ये वैसे ही ऊपर साइड पर लगा हुआ था, तो काम इसका एक ही होता है, बस ये साथ इसके लगा हुआ है और वो ज़रा ऊपर लगा हुआ था। तो अब दोनों सवालों का आपको आंसर मिल जाएगा कि ये असल में बेसिकली इसका इंटरनल सर्किट क्या है, ये कैसे काम करता है और ये लिक्विड रिसीवर इसको क्यों बोला जाता है और यहाँ पर जो है इसका ऑयल हम यहाँ से क्यों नहीं चार्ज कर सकते। सबसे पहले ऑयल की बात कर लें। ऑयल यहाँ पर इसलिए हम चार्ज नहीं कर सकते कि ये इसका इंटरनली जब आप सर्किट देखेंगे तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ, इसको वाकई ही oil charge नहीं कर सकते। यहाँ पर इसका एक जवाब ये भी था कि यहाँ पर ये जो लाइन है ये इसकी इंटरनल ये जो है ये डोम में जो है मतलब इसकी बॉडी में ही इसकी discharge line ओपन होती है, ये जो लाइन है, इसीलिए ऑयल जो है हमारा नीचे यहाँ तक जहाँ पर ये निशान भी दिए हुए होते हैं यहाँ तक ऑयल आराम से चला जाता है। लेकिन ये जो लाइन है ये इंटरनली बॉडी में ओपन नहीं है, इंटरनली अंदर जो है इसका पंप उसके साथ कनेक्ट है, तो इसलिए एक ये भी जवाब है। तो दूसरा जो एक मेन और रीज़न है लिक्विड रिसीवर, जिससे हम इसका समझेंगे कि ये क्या काम करता है, वो हम इसको देखकर समझेंगे। ठीक है, ये रिटर्न है और नीचे से ये इसकी बॉडी के साथ कनेक्ट है। अब यहाँ पर ये है हमारे पास कुछ यूँ, ये सेम जैसे कि ये लगा हुआ है, सेम इसी तरह ये लगा हुआ था, ये पॉइंट नीचे कंप्रेसर के साथ कनेक्ट होता है और ये सक्शन लाइन है। ठीक है, ये मैंने काट कर रखा हुआ है, तो ये मैंने जब काट दिया था साइडों से चारों तरफ से, तो काटने के बाद अब मैं इसको उठाता हूँ तो इसमें एक पाइप इंटरनली आपको मिलता है, सेम ऐसे ही इसमें भी होता है। पाइप आपको देखने को मिलता है, ये नीचे वाला हिस्सा हो गया, ठीक है, ये वाला है, और ये ऊपर जहाँ पर सक्शन लाइन कनेक्ट थी ये ऊपर वाला हिस्सा है। और यहाँ पर अब हम अगर इसको देखें अंदर से तो यहाँ पर आपको कुछ जाली नुमा अंदर कुछ ऐसी चीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये यहाँ पर है, क्लियर हो गया। अब ये जो है डिस्चार्ज सॉरी लिक्विड लाइन, यहाँ पर इसका क्या एक जो मेन काम है वो मैं आपको यहाँ पर बेसिक इसका समझाने वाला हूँ। बेसिकली ये काम करता क्या है, यहाँ पर जो है रिटर्न में जब लिक्विड आ जाता है, लिक्विड अब कंप्रेसर के लिए नुकसानदेह है। अगर लिक्विड फॉर्म में गैस जो है वो कंप्रेसर की तरफ रिटर्न वापस जाएगी तो कंप्रेसर डैमेज हो सकता है, कंप्रेसर में वॉल होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं, कंप्रेसर ओवर हीट होकर ट्रिप हो सकता है। आपने देखा होगा कि जब आप गैस लिक्विड में चार्ज कर रहे होते हैं तो कई बार ये ओवर हीट होकर ट्रिप हो भी जाता है, तो उस पर लिक्विड चला जाता है जिसकी वजह से ये ओवर हीट हो जाता है और बहुत ज़्यादा मिकदार में गैस जा रही होती है, तो ये ओवर हीट होकर ट्रिप हो जाता है। तो ये मुसलसल इसने चलना होता है, तो इसमें लिक्विड ना जा पाए तो ये इसीलिए साथ लगाया हुआ होता है। यहाँ पर ये जो चीज़ लगी हुई है, सुराख बने हुए हैं, वहाँ पर है जाली। अब यहाँ पर जैसे ही गैस आई वापस, अगर लिक्विड फॉर्म में आ गई तो क्या होगा, लिक्विड फॉर्म में यहाँ पर आने के बाद स्टेट जो बिल्कुल सामने है, ठीक है, बिल्कुल ये गुलाई बनी हुई है, यहाँ पर ये वाला जो इसका नीचे वाला हिस्सा है उसका ये वाला पाइप होता है, ठीक है, उसके ऊपर बिल्कुल साथ नहीं जुड़ा हुआ होता, थोड़ा सा गैप होता है उसमें, तो इस तरह से है। अब आपने इसका इंटरनल देखा कि यहाँ पर जब गैस आई लिक्विड फॉर्म में आई तो वो क्या होगा, अगर वेपर फॉर्म में होगी तो कोई इशू नहीं, वो तो जैसे मर्जी जाए। लिक्विड फॉर्म में अगर आ जाएगी तो वो सेंटर से नीचे नहीं गिरेगी, मतलब सेंटर से इसके अंदर नहीं जाएगी, ठीक है। तो साइडों से जो जो जाली नुमा बनी हुई है, ये फिल्टर भी आप इसको कह सकते हैं, तो ये जो है वैसे फिल्टर नहीं है, तो इसके ऊपर साइडों से जो है ये इसके लिक्विड जो है वो नीचे गिरेगा, मतलब चारों साइडों से नीचे गिरेगा, मतलब इस तरफ इसके अंदर चला जाएगा, यहाँ पर नीचे। अब नीचे से जो है वो आप देखेंगे साइडों से बिल्कुल ऑफ है, कम रास्ता जो है क्रॉसिंग का वो यहाँ पर है, ये देखें मेरी फिंगर आपको देखने को मिल रही होगी, तो ये यहाँ पर है क्रॉसिंग का रास्ता। तो वो जो लिक्विड होगा वो सारा साइडों पर आकर गिर जाएगा। जब साइडों पर आकर गिरेगा तो फिर वेपर गैस उठेगी, वेपर फॉर्म में गैस उठेगी और वो उठकर ऊपर से ऊपर से यानी कि उठकर इस तरह से वापस इसमें से फिर जो है क्रॉस होकर सीधा हमारा कंप्रेसर की तरफ चली जाएगी। तो मतलब इसने कंट्रोल करना होता है लिक्विड को, लिक्विड को कंट्रोल करेगा। लिक्विड आया यहाँ से जो कि सेंटर में नीचे नहीं गिरा, इस लाइन में नहीं गया, साइडों से नीचे गिरा जो कि साइडों पे ये वाला एरिया है सारा नीचे आ गया। अब जो पानी वाली शक्ल में है, मतलब लिक्विड फॉर्म में जो गैस है वो सारी नीचे गिरेगी आकर और जब वेपर शक्ल उठेगी, वेपर शक्ल में बनेगी, जैसे जैसे आपको पता है कि आप अगर गैस को लिक्विड फॉर्म में यहाँ पर कहीं ओपन ही गिरा देते हैं तो वो कुछ देर के लिए ऐसे आपके सामने बर्फ़ टाइप पानी नुमा पानी नुमा या लिक्विड फॉर्म में पड़ी रहेगी और गायब हो जाएगी बाद में, क्योंकि वो वेपर फॉर्म में उड़ जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो इसी तरह वो साइडों से वेपर फॉर्म में जैसे ही बनेगी तो वो फौरी साथ साथ ऊपर से कंप्रेसर चल रहा होगा, वो सक करके यहाँ से उठेगी, इस तरह से नीचे सीधी जो है हमारी इस लाइन की मदद से फिर नीचे आएगी और यहाँ से कंप्रेसर में सक्शन कर लेगी। अब यहाँ पर एक दूसरा सवाल भी अब ये तो क्लियर हो गया कि इसका बेसिक काम क्या है और इंटरनली ये कैसे काम कर रहा है, लिक्विड कंट्रोल कर रहा है, लिक्विड इसको लिक्विड कंट्रोलर भी बोल सकते हैं आप। वैसे मोस्टली जो बोला जाता है वो तो यही है कि ये Accumulator है और Liquid Receiver है। अभी यहाँ पर दूसरा सवाल भी आपको यहीं पर मिल गया कि अगर हम यहाँ से ऑयल डालें भी, मान लो कि ये अंदर डोम में ही, ही ओपन है, यहाँ से अगर हम ऑयल डालें भी तो ऑयल हम नहीं डाल सकते। उसका रीज़न आपको पता चल गया, I hope आप समझ ही गए होंगे। अगर आप यहाँ से लिक्विड ऑयल डालते हैं तो ऑयल जो है वो डायरेक्टली इस पाइप में तो जाएगा नहीं, कंप्रेसर इस पाइप में, वो तो ऑयल साइडों से नीचे गिरेगा, मतलब इस एरिया में आ जाएगा, और ऑयल ने तो ऑयल ही रहना है, उसमें वेपर फॉर्म में तो आना नहीं, तो वो सारा इसी में इकट्ठा रहेगा, कंप्रेसर में जाएगा ही नहीं। तो वो तो लिक्विड था, वो इसीलिए हवा बनकर, वो वेपर गैस बनकर वो ऊपर से उड़कर फिर नीचे इस पाइप में से कंप्रेसर की तरफ चली गई, तो ऑयल तो इसमें जा ही नहीं सकता। तो I hope कि आपको आज कुछ New सीखने को मिला होगा और इसके बारे में आप डिटेल से समझ गए होंगे कि ये एक्चुअली क्या है और इसका काम क्या है और ये क्यों लगाया जाता है। और रोटरी के साथ लगा हुआ होता है, या ब्रिस्टल हो या स्क्रॉल कंप्रेसर हो, चार टन एसी में, थ्री फेस एसी में, तो उसके ये बड़ा लगा हुआ होता है। ये मेरे पास ओल्ड एसी था जिसका वैसे कॉपर में लगा हुआ है। <laughs> आपको एक मज़े की बात बताऊं, ये ओल्ड एसी में कॉपर आया करते थे ये, लेकिन आजकल यहाँ पर ये भी लोहे का है, आयरन का। और जो नॉर्मल मैंने जितने भी आजकल एसी देख रहा हूँ, डाइकन या जितने भी मॉडल्स आ रहे हैं, New New मॉडल जितने भी आ रहे हैं, उनमें जो है आपको ये लोहे का लगा हुआ मिलता है। और ये वैसे भी अच्छा खासा एक के जी का तो मुझे लग रहा है। तो ये मैंने एल जी, काफ़ी ओल्ड मॉडल था चार टन का एल जी का, तो उसमें से ये मुझे आ, मैंने निकाला था ताकि आपके लिए वीडियो बनाऊं। और लो, लोहा तो नहीं है, स्क्रैप है, तो अच्छा स्क्रैप रेट भी मिल जाएगा। तो खैर यहाँ पर I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर New है तो Fully4world YouTube channel को सब्सक्राइब भी कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।